नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जिसमें हम आज आपको बताएंगे कि किस तरह एक बीज मंत्र के माध्यम से आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं। जी हाँ, एक बीज मंत्र कितना सार्थक सिद्ध हो सकता है किसी को वश में करने के लिए। जब आपसे कोई रूठ जाता है, कोई नाराज़ हो जाता है, या आपका कोई ऐसा काम जो आप किसी से करवाना चाहते हैं लेकिन वो व्यक्ति आपकी सुनता ही नहीं है, आपसे बात करना तो दूर, वो आपको देखने तक के लिए राज़ी नहीं है, ऐसे में आपको क्या करना है? आपको लगता है कि हमें वशीकरण का सहारा लेना चाहिए, जो सही है। जी हाँ, वशीकरण एक ऐसी विधि है जिसे अपनाकर आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं, किसी को अपने प्यार में पागल कर सकते हैं। तो आइए बताती हूँ कि किस तरह आप जो है ये बीज मंत्र के माध्यम से, इस बीज मंत्र को आप अपनाकर किस तरह आप बिना किसी सामग्री के किसी को अपने वश में कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल फ्री में। जी हाँ, क्योंकि इसमें कोई सामग्री तो आपको चाहिए नहीं, एक रुपए का भी इसमें आपका खर्चा नहीं है, सिर्फ एक मंत्र है और थोड़ा सा समय आपका लगेगा, वो भी मानिए कुछ पाँच या छः मिनट। जी हाँ, पाँच या छः मिनट के समय में कोई व्यक्ति आपका हो जाता है। सुनने में बड़ा अजीब सा लगता है कि क्या ये सच होगा, लेकिन ये सच है, क्योंकि ये जो बीज मंत्र है ये बहुत ही सिद्ध मंत्र है। जी हाँ, ये सिद्ध मंत्र अगर आप किसी पर अपनाते हैं तो वो पूर्ण रूप से आपका हो जाएगा, वो व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ आपका ही होकर रह जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि वो व्यक्ति आपका हो जाए तो इस बीज मंत्र का प्रयोग सही प्रकार से कीजिएगा। सबसे पहले एक पूरा दिन आपको सिर्फ उसी व्यक्ति के बारे में सोचना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। उसके चेहरे को अपने आंखों में समाइए कि आप आंखें बंद करें तो उसका चेहरा नजर आए। और जब आप इस पूरे दिन के बाद अगले दिन उस व्यक्ति से मिलने जाएं, किसी भी तरह से आप उस व्यक्ति से मिलने की कोशिश करें, और जब आप उस व्यक्ति से मिलें तो उसके कान में आपको एक मंत्र कहना है। जी हाँ, जैसे ही उसके कान में आप एक मंत्र कहेंगे, मानो वो व्यक्ति आपका हो गया। जी हाँ, कुछ ऐसा ही होगा अगर आप ये विधि सही प्रकार से करेंगे। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि इस तरीके के बारे में, इस totke के बारे में आपको किसी से चर्चा नहीं करनी है। जी हाँ, अगर आप किसी से चर्चा करेंगे, किसी को इस बारे में बताएंगे तो जो है ये विधि असर नहीं दिखाएगी, क्योंकि वशीकरण तभी असर करता है जब ये किसी को बिना बताए किया जाए। जब आप इस विधि को किसी को बिना बताए करेंगे तो ये विधि असर करेगी और जो व्यक्ति है सामने वाला वो आपके वश में हो जाएगा। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि वो मंत्र क्या है, वो बीज मंत्र क्या है जिसे अपना कर आप जो है किसी को अपने वश में कर सकते हैं। और वो बीज मंत्र है थ्री थ्री थ्री। जी हाँ, तीन बार आपको ये बोलना है, थ्री थ्री थ्री। ये मंत्र है और ये एक बीज मंत्र है, एक सिद्ध मंत्र है। जब आप किसी व्यक्ति के पास जाएंगे, उसके कान में आप आराम से बोलिए, अगर आपको लगता है कि वो सुन लेगा तो कुछ इस तरीके से बोलिए कि वो सुन भी ले और उसको इस तरफ ध्यान भी ना जाए।
उसके कान में आपको इस तरह ये मंत्र उच्चारण करना है, त्रि त्रि त्रि। जी हाँ, ये त्रि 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 तीन बार इस मंत्र का उच्चारण आपको उस व्यक्ति के कान में करना है। उसके बाद कुछ ही समय में, बस कुछ ही पलों में वो व्यक्ति आपके पास आ जाएगा। जहां आप चाहेंगे वो वैसे ही बैठेगा, उसी तरह अपने जीवन की दिनचर्या को चलाएगा जैसा आप चाहेंगे। आपकी मानो कि वो व्यक्ति पूरी तरह आपके इशारों पर चलेगा। अगर आप चाहते हैं ऐसा तो इस मंत्र को, इस बीज मंत्र को ज़रूर अपनाइएगा। ये एक ऐसा वशीकरण है जो बिना किसी खर्चे के हो सकता है और बिल्कुल सही और सटीक वशीकरण है। तो इसका ध्यान रखिएगा, सही वशीकरण करना है, क्योंकि वशीकरण की विधियां तो बहुत होती हैं, लेकिन जो विधि सही और सटीक होती है, जो विधि सरल होती है, वो ही हम आपके लिए लेकर आते हैं, ताकि आप इन सरल और सटीक विधि को कर कर अपने आप को जो है एक खुशहाल ज़िंदगी दे सकें। क्योंकि जब कोई हमारा हमसे रूठ जाता है या हमारा कोई काम नहीं होता, जो हम चाहते हैं किसी व्यक्ति से अपना काम कराना और वो काम नहीं हो पाता, तो हम बेहद नाराज़ हो जाते हैं। अपने आप से हमें बहुत एक अजीब सी फीलिंग आने लगती है, ऐसा लगता है कि क्यों ये काम नहीं हो पा रहा है, हम ऐसा क्या करें कि ये काम हो जाए। तो उस समय जो ये तरीका मैंने आपको बताया है, अगर इस तरीके को आप अपनाते हैं तो ये काम जो है आपका, जो बनते काम है वो जल्द से जल्द बन जाएंगे। जो काम आपके बिगड़ रहे हैं वो फटाफट से बन जाएंगे। तो इस तरीके को, इस विधि को ज़रूर अपनाइएगा ताकि आपके जो अपने हैं वो आपके पास लौट आ सकें। जो आप किसी से प्यार करते हैं वो आपसे बात नहीं करते तो वो भी आपसे बात करने लगेंगे इस सीधी सी, इस सरल सी विधि के ज़रिए। तो ध्यान रखिएगा ये विधि किस तरह से करनी है, मैंने आपको बताया किस तरह आप जो है एक सरल से मंत्र से, एक सरल सी विधि से, लेकिन ये मंत्र है एक बीज मंत्र है जो बहुत ही प्रचंड vashikaran mantra है। जी हाँ, ये एक बहुत ही प्रचंड vashikaran mantra है जिसके सहायता से आप किसी को भी वश में कर सकते हैं। तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा कि इस विधि के बारे में जब आप ये विधि कर रहे हो तो तब आपको किसी से भी इस बात को शेयर नहीं करना है, किसी से भी इसका जिक्र नहीं करना है कि आप किसी व्यक्ति पर ऐसी कोई विधि अपनाने जा रहे हैं, या ऐसा भी नहीं कहना है कि आप इसके बारे में कुछ ऐसा सोच रहे हैं कि आप कोई वशीकरण करने की सोच रहे हैं। अगर आपने ऐसा जिक्र भी किया तो ये विधि जो है वो असर नहीं करेगी। तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा कि विधि करने से पहले आपको इसका जिक्र किसी से नहीं करना है, और जब आप इस विधि को कर रहे हो तो आपके पास कोई ना हो, सामने वाले व्यक्ति को भी इसके बारे में भनक नहीं होनी चाहिए, उसे पता नहीं चलना चाहिए कि आप ऐसी कोई विधि उन पर आजमाने वाले हैं।
और दर्शकों, एक और बात मैं बता दूं आपको, कोई समस्या है, कोई जानकारी आप चाहते हैं तो आप जो स्क्रीन पे नंबर दिखाए जा रहे हैं नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, आप कोई जानकारी हासिल कर सकते हैं। कोई समस्या है, कोई समस्या का समाधान आप चाहते हैं तो कॉल कर कर आप अपनी समस्या का समाधान भी ले सकते हैं। कॉल कीजिए, आपकी समस्या का समाधान होगा। कोई जानकारी चाहते हैं, किसी वशीकरण से जुड़ी, कोई टोने totke से जुड़ी जानकारी आप चाहते हैं तो वो जानकारी भी आप अपनी स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया है उस पर कॉल कर कर ले सकते हैं। तो फिलहाल दीजिए इजाज़त, फिर होंगे हाजिर एक नए तरीके के साथ जिसमें हम आपको बताएंगे कि एक और ऐसी सरल विधि जिसे अपना कर आप किसी को वश में कर सकते हैं। जय माता दी।